अगर तुमसे कोई पूछे कि keyframing को किस टाइप से यूज़ करते हो तो तुम्हारा आंसर होगा zoom in zoom out, up and down, left and right. And काफ़ी लोगों को तो keyframing क्या होता है वो भी पता नहीं होगा। सो, इस वीडियो में तुमको basic to advance keyframing सिखाने वाला हूँ, जिसमें P I P animation, text reveal animation, unique transition, unique motion background and camera tracking effect. So basic part में keyframing क्या होता है एंड कुछ बेसिक एनिमेशन क्रिएट करेंगे एंड एडवांस में तुमको छः keyframing technique सिखाने वाला हूँ। So let's start our brand new video. तो ये की फ्रेम आखिर होता क्या है? सो, मान लो ये तुम्हारा editing लेयर है, वो कोई भी हो सकता है, like text, video, photo, sticker etcetera. So ये की फ्रेम का स्टार्टिंग पॉइंट है एंड ये एंड पॉइंट। अब इनके बीच में कोई भी चेंज करने पर एनिमेशन क्रिएट हो जाएगी और वही होता है की फ्रेम। सो, कोई भी editing सॉफ्टवेयर को ओपन कर लो एंड ये inshot है। सो, एक बैकग्राउंड एंड लोगो को इंपोर्ट करके रखा हूँ, तो इसमें अभी कोई मूवमेंट नहीं है। अब जहाँ से भी इसमें एनिमेशन स्टार्ट करवाना चाहते हो टाइमलाइन में वहाँ पे आ जाओ। Then तुमको यहाँ पे एक ट्रायंगल शेप शो हो रहा होगा तो उस पर सिंपली टैप कर देना है। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो नीचे की फ्रेम लग चुका है। सो ये हो चुका है इसका स्टार्टिंग पॉइंट। अब जहाँ पे भी एंड पॉइंट रखना चाहते हो तो टाइमलाइन में आगे थोड़ा आ जाओ एंड एक बात का ध्यान रखना, जितना ज़्यादा दूर एंड पॉइंट सिलेक्ट करोगे उतना ज़्यादा ही स्लो एनिमेशन होगा एंड जितना ज़्यादा पास रखोगे उतना ज़्यादा फास्ट एनिमेशन। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं। अब यहाँ पे जो है आपको एक की फ्रेम लगा देना है। की फ्रेम को लगाने के बाद अब लोगों को जिस भी एंगल में मूव करना चाहते हो उस साइड में कर देना कुछ इस तरीके से। एंड इस तरीके से करने के बाद यहाँ पे तुम्हारा एनिमेशन क्रिएट हो चुका है कुछ इस तरीके से। एक बार मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो ये जो लोगो है वो एक साइड में आके रुक चुका है। अब इसको वापस अपनी नॉर्मल पोजीशन में लाने के लिए आपको टाइमलाइन में आगे आ जाना है। Then उसके बाद यहाँ पे एक की फ्रेम को लगा देना है। अब इस लोगो को वापस उसकी पोजीशन में ऐड कर देना है एंड यहाँ से ये जो है कुछ इस तरीके से एनिमेट होगा। तो ये जो है तुरंत वहाँ से आ जाता है। तो इसको थोड़ा रेस्ट करवाने के लिए तुम्हें इस की फ्रेम को हटा देना है एंड यहाँ पे एक की फ्रेम को अप्लाई करके थोड़ा आगे आना है। Then दूसरा की फ्रेम अप्लाई करना है एंड उसके बाद इस लोगो को जो है इस साइड में करना है। अब ये थोड़ा रेस्ट लेके जो है आएगा कुछ इस तरीके से। सो, काफ़ी कूल एनिमेशन क्रिएट हो चुका है। अब इसी तरीके से तुम अप एंड डाउन कैसे भी एनिमेशन क्रिएट कर सकते हो। सो, ये हो चुकी है हमारी बेसिक keyframing. सो, इस तरीके से किसी भी इमेज या टेक्स्ट को एनिमेट कर सकते हो स्क्रीन के ऊपर। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक इमेज को जो ऐड करके रखा हुआ है इस तरीके से। अब ऐड करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको एनिमेट करवाएंगे। सो, सबसे पहले स्टार्टिंग पॉइंट में की फ्रेम लगा देना। की फ्रेम लगाने के बाद इसको नीचे कर देना है इस तरीके से ऐड, ठीक है।
हाइड करने के बाद आपको थोड़ा सा आगे आ जाना है। Then यहाँ पे एक की फ्रेम लगा देना है। अब इसको जो आपको बीच में कर देना है इस तरीके से, बिल्कुल मिडल में नहीं करना है, ठीक है। अब उसके बाद थोड़ा गैप दे के आपको की फ्रेम लगाना है। की फ्रेम लगाने के बाद इसको बिल्कुल ऊपर कर देना जितना आपने नीचे गैप दिया है। एंड उसके बाद बिल्कुल साइड में ही इसके एक और की फ्रेम लगा देना है एंड इसको कर देना है बिल्कुल ऊपर। सो यहाँ पे तुम्हारा एनिमेशन क्रिएट हो चुका है कुछ इस तरीके से। सो काफ़ी कूल एनिमेशन जो है क्रिएट हुआ है। सो ये टेक्स्ट रिवील एनिमेशन भी काफ़ी ज़्यादा कमाल का लग रहा है। सो इसे क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक बैकग्राउंड को इंपोर्ट कर लिया है। Then उसके बाद तुम्हें यहाँ पे अपना टेक्स्ट ऐड कर लेना है। तो टेक्स्ट का पार्ट मैं स्किप करने वाला हूँ क्योंकि बेसिक सी चीज़ है, वो तो तुम कर ही लोगे, ठीक है। सो यहाँ पे मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। सो यहाँ पे टेक्स्ट को ऐड करके मैंने इसमें वाइप राइट वाला एनिमेशन दे दिया है, ठीक है। सो अब इसमें आपको लोगो डायरेक्टली ऐड नहीं करना है, वो काम नहीं करेगा। सबसे पहले इसको आपको सेव कर लेना है हाई क्वालिटी में, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करके उसी एक्सपोर्ट की हुई वाली वीडियो को ऐड कर लिया है। एंड उसके बाद तुम्हें चले जाना है पी I P पे। पी I P पे जाने के बाद तुम्हें जिस भी लोगो से इस टेक्स्ट को हाईलाइट करवाना है तो उसको आपको ऐड कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे हमने InShot का लोगो ले लिया है। एंड उसके बाद तुम्हें इसको वीडियो के एंड तक कर देना है। अब जहाँ से भी तुम्हारा टेक्स्ट स्टार्ट हो रहा है, लाइक यहाँ से हो रहा है, तो यहाँ पे आ जाएंगे एंड यहाँ पे एक की फ्रेम लगा देना है। Then इस लोगो को आपको टेक्स्ट के ऊपर इस तरीके से रख देना है। इस तरीके से रखने के बाद अब तुम्हें आगे आना है एंड जहाँ पे तुम्हारा टेक्स्ट ख़त्म हो रहा है उससे थोड़ा सा पहले आपको एक की फ्रेम लगा देना है। Then उसके बाद तुम्हें इस लोगो को साइड में कर देना है कुछ इस तरीके से। इस तरीके से करने के बाद तुम्हारा एनिमेशन क्रिएट हो चुका है कुछ इस तरीके से। सो, काफ़ी कूल एनिमेशन जो है क्रिएट हुआ है, एकदम नाइस एनिमेशन है। तो तुम भी इसी तरीके से कर सकते हो। तो इस तरीके का कूल ट्रांजिशन भी तुम की फ्रेम की हेल्प से बना सकते हो। सो यहाँ पे मैंने दो वीडियो क्लिप को ऐड करके रखा हुआ है। अब तुमको पी I P में जाना है, then कोई भी एक लोगो को ऐड कर लेना है। लोगो को ऐड करने के बाद यहाँ पे तुमको फालतू पार्ट को कट करके हटा देना है इस तरीके से। यहाँ पे स्प्लिट करेंगे एंड यहाँ से डिलीट कर देंगे। अब डिलीट करने के बाद स्टार्टिंग में जो है आपको एक की फ्रेम डाल देना है इस तरीके से। यहाँ पे मैं करता हूँ एक की फ्रेम को ऐड। ऐड करने के बाद तुमको इस लोगो को जिस भी साइड में करना है वहाँ पे कर देना। मैं यहाँ पे राइट साइड में कर देता हूँ। एंड उसके बाद तुम्हें यहाँ पे जो यहाँ पे तुम्हारा कट लगा हुआ है वीडियो का वहाँ पे आना है। Then तुमको इस लोगो को वापस निकाल लेना है बाहर, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको निकाल दिया। अब उसके बाद तुम्हें इस लोगो को बड़ा कर देना है। बड़ा करने के बाद यहाँ पे तुमको एंड में आना है एंड इस लोगो को छोटा करके ऊपर की साइड में कर देना है। सो यहाँ पे जो तुम्हारा ट्रांजिशन वो क्रिएट हो चुका है कुछ इस तरीके से।
तो काफ़ी कूल जो है ट्रांजिशन लग रहा है। एक बारी मैं आपको और प्ले करके दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे जो ट्रांजिशन है वो भी क्रिएट हो चुका है। सो, इस तरीके का कैमरा ट्रैकिंग इफेक्ट भी इजीली क्रिएट कर सकते हो। सो, यहाँ पे मैंने एक बैकग्राउंड एंड दो इमेजेस को ऐड करके रखा हुआ है। अब तुम्हें यहाँ पे स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे ड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से तुम्हें डॉटेड लाइन को सिलेक्ट करना है एंड उसके बाद इसका साइज एडजस्ट कर लेना एंड थोड़ा टाइम दे के एक सीधा लाइन ड्रॉ कर लेना अपने हिसाब से। डॉटेड लाइन ऐड करने के बाद तुम्हें यहाँ से वाइप राइट वाले एनिमेशन को सिलेक्ट कर लेना है। Then तुम्हें यहाँ से इसका स्पीड कर देना है one point five second and उसके बाद यहाँ से राइट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। सो, ये कुछ इस तरीके से अभी प्ले हो रहा है। तो यहाँ पे अभी कैमरा ट्रैकिंग इफेक्ट को बनाने के लिए तुम्हें इसे सेव करना पड़ेगा। सो यहाँ पे हाई क्वालिटी में अपनी वीडियो को सेव कर लेना। तो एक्सपोर्ट की हुई वीडियो को यहाँ पे मैंने InShot में वापस ऐड कर लिया है। अब तुम्हें यहाँ पे स्टार्टिंग में एक की फ्रेम डाल देना है। Then थोड़ा सा आगे आने के बाद यहाँ से एक और की फ्रेम को ऐड कर देना है एंड तुम्हें इस वीडियो को जो है जूम कर लेना है बेसिक पे, ठीक है। सो बेसिक पे जूम करने के बाद यहाँ पे तुम्हें थोड़ा आगे आना है एंड जहाँ भी तुम्हारा डॉटेड लाइन एंड हो जाता है वहाँ पे आने के बाद इस तरीके से इसे साइड में कर देना है। साइड में करने के बाद यहाँ से तुम्हारा जो कैमरा ट्रैकिंग इफेक्ट है वो रेडी हो चुका है कुछ इस तरीके से। सो, इस तरीके का कूल मोशन बैकग्राउंड भी तुम की फ्रेम की हेल्प से बना सकते हो। सो, सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक ब्लैक बैकग्राउंड को इंपोर्ट कर लिया है एंड इसका ड्यूरेशन तुम उतना रखना जितना तुमको बैकग्राउंड चाहिए। एंड उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करना एंड अपने चैनल का नेम ऐड कर देना कुछ इस तरीके से। यहाँ पे मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। इस तरीके से चैनल का नेम ऐड करने के बाद यहाँ पे तुमको एक एडजस्ट का ऑप्शन दिखेगा, उसमें चले जाना। Then यहाँ से जो ये कर्विंग का ऑप्शन है उस पर क्लिक करके इसको फुल कर देना। एंड फुल करने के बाद यहाँ पे तुमको जो है कलर में जाना है एंड यहाँ से ओपासिटी में जाने के बाद इसका ओपासिटी आपको फोर्टी परसेंट कर देना है। Then यहाँ से तुमको राइट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है एंड इसको आपको वीडियो के एंड तक कर देना है एंड इसको इस तरीके से फुल स्क्रीन कर लेना है। फुल स्क्रीन करने के बाद यहाँ पे एक की फ्रेम ऐड कर देना है एंड एंड में जाने के बाद तुमको एक और की फ्रेम ऐड कर देना है एंड इसको इस तरीके से जो है रोटेट कर लेना है दो बार, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने रोटेट कर लिया है। अब उसके बाद तुम्हें स्टार्टिंग में आना है एंड यहाँ से एडिट में जाके एडजस्ट में जाके देख लेना है टेक्स्ट का साइज क्या है। सो यहाँ पे थर्टी सेवन परसेंट है तो यहाँ पे राइट पे क्लिक करेंगे एंड एंड में जाने के बाद एडिट में जाएंगे एंड यहाँ से एडजस्टमेंट में जाने के बाद इसका साइज भी थर्टी सेवन कर देंगे। सो थर्टी सेवन करने के बाद यहाँ पे जो है इस तरीके से इसमें एनिमेशन ऐड हो जाएगा, कुछ देख सकते हो। सो इसको आपको अब सबसे पहले कॉपी कर लेना है। सो यहाँ पे मैं कॉपी पे क्लिक करके इसको दो तीन बार कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे तुमको इसको छोटा करना है, ठीक है। स्टार्टिंग वाले की फ्रेम पे आना, then इसको छोटा कर लेना। छोटा करने के बाद एडिट में जाके इसका साइज चेक कर लेना है यहाँ से एक बारी। सो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री है। सो एंड में जाएंगे एंड एंड में जाने के बाद एडिट में जाके इसका साइज भी ट्वेंटी थ्री कर देंगे।
ट्वेंटी थ्री करने के बाद यहाँ पे ऊपर वाले टेक्स्ट पे आएंगे एंड इसको जो है और छोटा कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से। इस तरीके से छोटा करने के बाद इसका साइज़ आप एक बार ही चेक कर लेना। तो यहाँ पे इसका साइज़ है थर्टीन परसेंट। तो यहाँ पे अब एंड में जाएंगे एंड एडिट में जाके इसका साइज़ भी जो है थर्टीन कर देंगे। थर्टीन करने के बाद यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से एनिमेट हो रहा है। सो इसको आप जितनी बार करना चाहते हो उतना कर सकते हो। सो यहाँ पे सुपर कूल बैकग्राउंड रेडी हो चुका है। सो यहाँ पे एक बार ही मैं आपको प्ले करके इस बैकग्राउंड को दिखा देता हूँ। सो काफ़ी अच्छा थ्री डी बैकग्राउंड ये लग रहा है एंड इसमें तुम कुछ भी कस्टमाइज करके इस बैकग्राउंड को और भी अच्छा बना सकते हो। सो ये हो चुका है हमारा मोशन बैकग्राउंड। सो हमने एक एलिमेंट को मूव करना तो सीख लिया है। अब यहाँ पे इस तरीके से जो है एक से ज़्यादा एलिमेंट को मूव कराना हो तो क्या करना होगा। सो यहाँ पे मैंने तीन inshot के लोगो ऐड कर लिए हैं। सो सबसे पहले आपको किसी भी एक लेयर को सिलेक्ट कर लेना है, then उसके बाद यहाँ पे एक की फ्रेम लगा देना है। अब बिना किसी टाइमलाइन में मूव करे हुए दूसरी लेयर पे क्लिक करके की फ्रेम लगा देना है। सेम इसी तरीके से तीसरे पे भी लगा देना है। अब जहाँ तक आपको एंडिंग पॉइंट सेलेक्ट करना है वहाँ पे आ जाना है। Then उसके बाद तुम्हें एक एक की फ्रेम और लगा देना है बिना टाइमलाइन में मूव किए हुए, ठीक है। सारी लेयर्स पे एक एक की फ्रेम लगा देना है। की फ्रेम लगाने के बाद अब जितने भी लोगो हैं उन सबको ऊपर कर देना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने जितने भी लोगो ऐड किए तो सबको ऊपर मूव कर दिया है एकदम की फ्रेम की हेल्प से। सो यहाँ पे हमारा तीन एलिमेंट भी जो है की फ्रेम की हेल्प से मूव करने वाले हैं। तो काफ़ी अच्छे से जो है ये एनिमेट हो रहे हैं। तो आज की वीडियो आप सभी को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। एंड यार तुम वीडियो तो देखते हो बट लाइक नहीं करते, सो वीडियो को लाइक भी किया करो। एंड आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।